मेरे बहुत बहुत प्यारे साथियों, आप सभी को डॉक्टर विजय अग्रवाल का बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। फ्रेंड्स, कल फादर्स डे था, जिसे हम हिंदी में कहेंगे पिता दिवस। और आप सब जो मेरे प्रिय श्रोता हैं, पिता दिवस के आधार पर यदि मैं उनका वर्गीकरण करूँ तो तीन तरह के वर्ग बनते हैं। या तो आप स्वयं पिता होंगे, या यदि पिता स्वयं नहीं होंगे तो आपके कोई पिता होंगे, और हो सकता है कि इन दोनों श्रेणियों में आप न आते हों और आपके पिता भी न हों। हो सकता है, मतलब पिता वैसे तो हैं लेकिन भौतिक शारीरिक रूप में वे मौजूद न हों। ज्यादातर तीन वर्ग हो सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे लगा कि पिता के बारे में मुझे आज कुछ बातें की जानी चाहिए, और ऐसा सिर्फ इसलिए क्योंकि मुझे कभी-कभी ये लगता है कि भारतीय मेधा ने या भारतीय चेतना ने या भारतीय व्यवहार ने, आप कह लीजिए, एक बहुत खुशी की बात है कि माता को तो बहुत अच्छे तरीके से समझा है, ये बहुत खुशी की बात है। माता को बहुत गरिमापूर्ण स्थान दिया गया, उनके स्नेह को महसूस किया गया। आप अक्सर लोगों से सुनते होंगे कि उनके जीवन में उनकी माता का कितना बड़ा रोल रहा, और होता भी है। जब हम बच्चे होते हैं तो भरण पोषण की जिम्मेदारी भले ही पिता के ऊपर हो, लेकिन पालन की जिम्मेदारी तो माता के ऊपर ही होती है, और माता जिस तरह से बच्चों को पालती है बिना त्याग के वह संभव नहीं है। तो अच्छी बात है कि हमने उन्हें बहुत अच्छे तरीके से समझा है, लेकिन मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं पिता को समझने में थोड़ी सी चूक हो गई है, और शायद उसका कारण एक यह रहा हो कि हमने माता को इतने ज़्यादा बेहतर तरीके से समझा है, ज़्यादा से ज़्यादा समझने की कोशिश की है कि माता का पलड़ा इतना भारी हो गया कि पिता का पलड़ा न केवल कमज़ोर पड़ गया, बल्कि कभी-कभी तो ऐसा लगता है जैसे कि वो गायब ही हो गया हो। और पिता को इस रूप में देखा गया भारतीय पारिवारिक संरचना के तहत जैसे कि उसको परिवार से कोई मतलब नहीं, उसे अपने बच्चों से कोई मतलब नहीं, बच्चों के लिए उसके पास समय नहीं है, वो बच्चों को लगातार डांट डपट ही करते रहते हैं, बच्चों से लगाव नहीं है। इस तरह की भावनाएँ जब हम छोटे होते हैं तो हमारे मन में घर कर जाती हैं, अपने पिता के लिए कर जाती हैं। क्योंकि देखिए, जब हम पिता और माता दोनों में से कौन हमें ज्यादा प्यार करता है, जब इस आधार पर हम सोचते हैं, हालाँकि ये सोचना अपने आप में गलत है, लेकिन चलिए हम सोचते ही हैं, तो साफ तौर पर हमें नजर आता है कि नहीं, माँ बहुत ज्यादा प्यार करती है, माँ बहुत ज्यादा केयर करती है, मेरी जो इच्छा होती है माँ ही पूरा करती है। पिता से तो जब मैं कुछ कहता हूं तो वो डपट देते हैं कि नहीं नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं है, लेकिन माँ फिर मेरा सपोर्ट करके पिता को मनाती है और मेरी वो इच्छा पूरी हो जाती है।
और नो डाउट कि अपने बच्चे को माँ एक दिन में जितनी बार अपने गले से लगाती है, उसकी पीठ थपथपाती है, पिता शायद ऐसा महीनों में, साल, सालों में एक बार भी न करता हो। तो जो बाल बुद्धि है, बहुत ही स्वाभाविक बात है कि वह माँ की तरफ झुकेगा, क्योंकि वो माँ को महसूस कर रहा है, हमेशा महसूस कर रहा है, लगातार महसूस कर रहा है। और बचपन में उसके अवचेतन मन में माँ के प्रति यह जो सहृदयता की भावना बस गई है, वह फिर पूरे जीवन भर उसका संचालन करती है। और एक बहुत अच्छी बात है ये, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसका जो साइड इफेक्ट है वो कुल मिलाकर के मुझे दिखाई देता है। साइड इफेक्ट तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन इसके कारण हुआ यह है कि पिता को समझने में हम सबसे काफी कुछ गलतियां हुई हैं, या यूं कह लीजिए कि हमसे कुछ छूट भी गया है। हमने पिता को समझने की कोशिश नहीं की। दरअसल पिता महसूस करने वाला प्राणी नहीं है, महसूस करने वाला रिश्ता भी नहीं है। अभी मैंने शब्द का इस्तेमाल किया, समझा नहीं। पिता मूलतः समझने वाला प्राणी है, वो हमें समझता है और पिता को भी हम तभी महसूस कर सकते हैं जब हम उसे समझें। यानी कि पिता को महसूस करने के लिए हृदय की जरूरत नहीं है, दिमाग की जरूरत है। हालांकि ये बड़ी विचित्र सी बात है कि आप दिमाग से कैसे महसूस कर सकते हैं, लेकिन दिमाग से महसूस किया जा सकता है और पिता के लिए तो ये बिल्कुल सही ही है। मेरी यदि आप इस बात को तस्दीक करना चाहते हैं या प्रमाण के रूप में, तो अभी एक टीवी सीरियल आ रहा है, पुण्य श्लोक अहिल्याबाई या पुण्य श्लोका अहिल्या, कुछ इस तरह के सीरियल का नाम है। उसमें आप देखिए, जो होलकर वंश के जो संस्थापक हैं मल्हार राव, जो जिन्होंने इंदौर पर शासन किया है, वो अपनी बहू बना करके लाते हैं अहिल्याबाई को, और उनका जो बेटा है खांडेराव, खांडेराव के चरित्र को अगर आपने इससे पहले देखा हो तो आप पाएंगे कि वो अपनी मां से तो बहुत ज्यादा जुड़ा है और स्वाभाविक रूप से मां भी अपने बेटे से बहुत ज्यादा जुड़ी हुई है, लेकिन जो खांडेराव है वो अपने पिता का बहुत बड़ा आलोचक है, विरोधी है और वो बिल्कुल जुड़ा हुआ नहीं है। हर समय वो आलोचना करता रहता है या उसे ऐसा लगता है कि पिता उसे चाहते ही नहीं है। और बचपन में अहिल्या को बहू बना करके जब मल्हार राव ले आते हैं, यानी कि उनके पिता ले आते हैं, तो अब इस खांडेराव को लगातार अपने पिता के बारे में यही, आप यूं कह लीजिए कि शंका ही नहीं बल्कि शिकायत ही रहती है कि मेरे जो पिताजी हैं वो अहिल्या को ज़्यादा प्यार करते हैं, उसका ज़्यादा ध्यान रखते हैं, उसकी ज़्यादा प्रशंसा करते हैं, उसका सपोर्ट करते हैं, मेरी तो आलोचना ही करते रहते हैं, मेरी तो कोई बात उन्हें ठीक लगती ही नहीं।
जबकि सच्चाई बिल्कुल अलग है, सच्चाई बिल्कुल अलग है। तो फिर क्या किया जाए? दोस्तों, चूंकि पिता परिवार का एक स्तंभ है, केंद्र बिंदु है, माँ भी केंद्र बिंदु है, दोनों केंद्र बिंदु हैं और दोनों महत्वपूर्ण धुरियां हैं, तो मैं पिता के बारे में कुछ और बातें आप सबसे कल करूंगा। बेहतर होगा कि अगर आप आज अपनी अपनी राय लिख करके भेज सकें या पिता के साथ अपने संबंधों को लेकर के जो आप तनाव दरार पा रहे हैं उनके बारे में कुछ लिख सकें, मुझे बता सकें, तो मैं उसे भी अपने लाइफ मैनेजमेंट में शामिल करना चाहूंगा। तो दोस्तों, आज बस इतना ही। नमस्कार।